दो अटेम्प्ट, दो अटेम्प्ट, दो अटेम्प्ट, जेईई मेंस के दो अटेम्प्ट किसने कहा है भाई? कौन सी श्योरिटी है? कोई नोटिफिकेशन है ऑफिशियल? आपके फेवरेट यूट्यूबर ने कहा है क्या? क्यों, किसी होम मिनिस्ट्री में है क्या वो, या फिर किसी डायरेक्टरेट लेवल पर है? नहीं ना। तो ये कोई भी कंफर्मेशन न्यूज़ नहीं है कि जेईई के आपके दो अटेम्प्ट होंगे। इसके बहुत सारे वैलिड रीजंस हैं जो मैं आपके लिए इस वीडियो में लेके आया हूं और आपको बहुत सारे ऐसे पॉइंट्स बताने वाला हूं सीक्रेट, जिन्हें आप सुनकर ये बोलोगे यार बात में दम तो है। देखिए, सबसे पहली बात, ये जो अफवाह फैल रही है बहुत ज़्यादा यूट्यूब पर, सोशल मीडिया पर, और वो टाइम्स ऑफ इंडिया के स्पेशल एक आर्टिकल की वजह से कि जेईई के सिर्फ और सिर्फ दो अटेम्प्ट होने वाले हैं, और दो अटेम्प्ट हो भी सकते हैं, पर मेरे ख्याल से चार के चार अटेम्प्ट होंगे आपके, और वो कैसे होंगे वो मैं आपको बताने वाला हूं। दूसरी बात ये है कि जो पहला अटेम्प्ट है, ये एक और अफवाह फैल रही है, र्यूमर फैल रहा है कि अप्रैल के मंथ में होगा। ये भी बिल्कुल गलत है। ऐसा क्यों? क्योंकि यार देखो, आप खुद सेंस लगाओ, आज कौन सी डेट आ चुकी है, ऑलमोस्ट ट्वेंटी ऑफ फरवरी आने वाली है दो दिन बाद ही, और आप खुद कॉमन सेंस लगाओ, अगर एनटीए वाले आप लोगों के लिए एप्लीकेशन फॉर्म यानी कि लिंक ओपन करते हैं पोर्टल, तो कम से कम एक महीना तो देंगे। तो एक महीना जैसे ही देंगे तो अपन का 22 मार्च आ जाएगा। ऑब्वियस सी बात है, उसमें फिर वो 5 दिन के लिए और एक्स्ट्रा वेरिफिकेशन वगैरह के लिए जो भी प्रोसीजर रहता है, फिर 20 दिन एक्स्ट्रा कम से कम एडमिट कार्ड रिलीज करने के लिए चाहिए। आप लोगों के लिए सेंटर भी तो एलोकेट करने हैं कि कहाँ पर आप एग्जाम दोगे, सीबीटी एग्जाम है, कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन है टेस्ट, तो आप लोगों के लिए सब कुछ एलोकेशंस करने में ऐसे करते करते, जल्दी बताओ, ऐसे करते करते तो 20 अप्रैल ऑलरेडी ऑलरेडी आ गया। अब इसके बहुत सारे वैलिड रीजन है जो कि मैं इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो सबसे पहला पॉइंट है कि रजिस्ट्रेशन लेट करना जानबूझकर। तो इसका सीधा सीधा, जैसे मैंने आपको मैथमेटिकल कैलकुलेशन बताया है, मेरी तरफ से बिल्कुल भी पॉसिबिलिटी नहीं बनती है कि जेईई मेंस का फर्स्ट अटेम्प्ट आपका अप्रैल में होगा। डेफिनेटली ये चीज़ जो है आपका मई, मंथ ऑफ मे तक जाने वाली है और वहां से ये चीज़ें वापस से रीस्टार्ट होंगी। समझे मेरी बात को? सेकंड पॉइंट ये है कि अलग-अलग स्टेट बोर्ड्स, भाई JEE mains all over India examination है यार, स्टेट स्टेट एग्जामिनेशन थोड़ा ना है, ऑल ओवर इंडिया है। वहां पर सीबीएसई, आईसीएसई, स्टेट बोर्ड, सभी टाइप के बच्चे एग्जामिनेशन देते हैं। तो जो स्टेट बोर्ड है जनरली अपन ने जितना भी सर्वे करा है, 20 मार्च से पेपर स्टार्ट करवा रहे हैं और 25 मई तक उनके एग्जामिनेशन चलेंगे। तो ये एक और रीजन है कि जीरो पॉसिबिलिटी का कि अप्रैल मंथ में आपका जेईई का फर्स्ट अटेम्प्ट होगा। समझ रहे हो? प्रॉपर आपको प्रॉपर वैलिड रीजंस बता रहा हूं आपके जेईई मेंस ना होने के in the month of April. Proper valid reason, ऐसे आलतू फालतू ही नहीं बता रहा हूं, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट पर आते हैं।
अर्निंग मायने रखती है, अर्निंग मायने रखती है मतलब ये पॉइंट समझो यार, लास्ट ईयर जो एप्लीकेशन की फीस थी वो साढ़े छः सौ रुपये थी एक अटेम्प्ट की, तो चार अटेम्प्ट की सोचो आप कितनी हो गई। तो इस बार अगर एनटीए डिसाइड करता है कि चार की जगह अपन दो अटेम्प्ट कराएंगे तो आप सिक्स फिफ्टी इंटू टू करिए। अरे सर क्या साढ़े छः सौ रुपये में एनटीए को क्या फ़र्क पड़ेगा, उसको दस लाख से भी तो मल्टीप्लाई करवाओ। दस लाख जो स्टूडेंट, नंबर ऑफ एप्लीकेंट्स जो हैं उनकी काउंटिंग से भी तो मल्टीप्लाई कराओ। भाई पैसे से फ़र्क पड़ता है, दुनिया पैसे पर चल रही है, समझ रहे हो। और ये कुछ गलत नहीं है, ऑब्वियस ही बात है, हर किसी को पैसा पसंद है। मतलब इन द सेंस मैं वो भी नहीं कह रहा बिजनेस टाइकून टाइप, बट एक नॉर्मल कॉमन सेंस वाली बात करी जाए तो क्यों ये एक कारण है कि एनटीए चार अटेम्प्ट ही करवाएगा एज कंपेयर टू दो। ठीक है, क्लियर है। नेक्स्ट पॉइंट जो है ऑप्शंस फॉर एस्पायरेंट। यार देखो सिंपल सी बात है, आप लोगों को अगर चार या तीन अटेम्प्ट मिल रहे हैं तो ये आपके लिए स्वर्णिम मौका है, गोल्डन अपॉर्चुनिटी कि आप लोग इसमें क्रैक करो। फर्स्ट अटेम्प्ट में खुद का हंड्रेड परसेंट दो, कोर टॉपिक्स के लिए जाओ। सेकंड अटेम्प्ट में आप लोग ट्राई मारो कि सिलेक्शन हो जाए, ताकि एंड मोमेंट में मत धकेलो थर्ड फोर्थ में, वहां रोना निकल जाता है फिर, समझ रहे हो। तो ऐसी अपॉर्चुनिटी बार बार नहीं मिलती यार। हमारे टाइम पे एक बार मेंस होता था, एक ही बार निकालना पड़ता था। आपको बुखार हो गया, जुकाम हो गया, गाड़ी नहीं पहुंची, एग्जाम में लेट हो गए, एग्जाम में चक्कर आ गए, होपलेस हो गए, ये सारी सिचुएशन आपके पास, आपके साथ होंगी, पर आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली क्योंकि आपके पास और भी Attempts होंगे। समझ रहे हो मेरी बात को? तो लास्ट पॉइंट जो है कि सर ठीक है, आपने इतनी बकवास पे ली, आपने बोला कि दो अटेम्प्ट का कोई सेंस ही नहीं बनता, आपने बोला अप्रैल में भी जेई का फर्स्ट अटेम्प्ट नहीं होगा, आपने मैथमेटिकल कैलकुलेशन बता दी, तो ये तो बताओ फिर होगा कब भाई? ठीक है, तो इसका जो एक वैलिड पॉइंट है मेरे पास वो ये निकल कर आया है कि जो एनटीए आपका मई जून जुलाई, यानी कि ये जो तीन महीने होने वाले हैं, इन्हीं में आपके कॉन्टिन्यूसली चार अटेम्प्ट करवा देगी। देखो ज़्यादा कोई लेट तो हो नहीं रहे वो इन तीन महीने में करवाने में, क्योंकि जनरली अगर आप <clears throat> काउंसलिंग की बात करें कॉलेज एडमिशन्स की, तो वो सितंबर अक्टूबर और सॉरी अगस्त सितंबर के, जून जुलाई अगस्त सितंबर के टाइम ही स्टार्ट होती है। तो मेरे ख्याल से मई जून जुलाई में आपके एग्जामिनेशन करवा के अगस्त सितंबर में आपका काउंसलिंग होकर एडमिशन हो जाएगा। तो ये मेरे को पूरा प्रोसीजर लग रहा है जेई 2022 का। आप लोगों की इस पर क्या राय है? क्या आपको लिटरली लग रहा है कि हाँ भाई वैलिड पॉइंट्स दिए भाई ने अपने? तो कमेंट सेक्शन पर ज़रूर अपना ओपिनियन शेयर करिएगा और बताइएगा कि मैंने क्या सही सेंसिबल और लॉजिकल रीजंस दिए हैं किस चीज़ के कि दो अटेम्प्ट क्यों नहीं होंगे। दूसरी बात, अप्रैल में जेई मेंस का फर्स्ट अटेम्प्ट क्यों नहीं होगा। वैलिड रीजंस दोबारा सुन लीजिए कि रजिस्ट्रेशन लेट कर रहा जा रहा है एनटीएसी एनटीए की वजह से जानबूझकर। दूसरा पॉइंट है स्टेट बोर्ड के अभी बोर्ड एग्जामिनेशन ही नहीं हुए भाई, बोर्ड पेपर के बीच में थोड़ा ना जेई करवा लोगे तुम लोग, सिंपल सी बात है, बोर्ड के पेपर के बीच में नहीं करवा सकते। नेक्स्ट पॉइंट है भाई पैसा मायने रखता है, सीधी सी बात है। आप चार अटेम्प्ट करवा रहे हो जहां दो करवा रहे हो तो आपकी अर्निंग आधी हो गई है, आधी, और वो मैटर करती है भाई आधी अर्निंग। ठीक है, चाहे वो गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन हो चाहे वो प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन, अर्निंग अर्निंग होती है, ठीक है। और नेक्स्ट पॉइंट है कि आप लोगों के लिए अपॉर्चुनिटी है, तो खैर नॉर्मल सा टॉप पॉइंट है, इसमें कोई ध्यान देने वाली बात नहीं है। और नेक्स्ट है मई जून जुलाई, यानी कि ये तीन महीने हैं जिनमें आपके चारों अटेम्प्ट कवर अप हो जाएंगे। तो आई होप सो आपको वीडियो में कुछ ना कुछ एक पॉइंट तो ज़रूर होगा जो आपको पसंद आया होगा। तो इसी बात पर वीडियो को लाइक ज़रूर मारना यार, और चैनल को सब्सक्राइब करना प्लीज़। आप लोगों के लिए बहुत ही सेंसिबल, लॉजिकल और एक्यूरेट इन्फॉर्मेशन हम लाने का ट्राई कर रहे हैं। बाकियों की तरह नहीं है कि कुछ भी हुल हुलैया सा बनाया, आप लोगों के लिए फेंक दिया, आपको टेंशन दे दी। वैलिड रीजंस बता रहा हूँ आपको मैं, इनमें से आपको एक भी इनवैलिड रीजन लगे या ऐसा लगे कि ये तो फालतू की बकवास करिए, तो कमेंट में बताना, मैं ज़रूर उसका रिप्लाई करूंगा अगर आपका पॉइंट वैलिड हुआ तो, ठीक है। तो इस चीज़ का आप लोग ध्यान रखिएगा और चैनल को सब्सक्राइब मारना। आप लोग के लिए फिजिक्स, मैथमेटिक्स, सिर्फ ये नहीं कि आप लोग के लिए सिर्फ गाल बजा रहे हैं अपन, ठीक है। जो बाकी जो टॉपिक्स है, यानी कि फिजिक्स के कोर टॉपिक्स जिनसे ही क्वेश्चन बनते हैं, मैथमेटिक्स के कोर टॉपिक्स, केमिस्ट्री के कोर टॉपिक्स, ये सारी चीज़ें मैं, राम सर आप लोगों के लिए लाने वाले हैं, ला रहे हैं, इवन लाने वाले क्या है, ठीक है। तो बिल्कुल भी डरे नहीं, पढ़ते रहें। देखो यार, अपना का सबसे बेसिक कर्तव्य ये बनता है पढ़ाई करने का, ठीक है। चार अटेम्प्ट कब होंगे, क्यों होंगे, इतना तो कंफर्मेशन है। अब कब होंगे ये अपन को नहीं पता है, तो आप क्या करिए, पढ़िए, रिलैक्स करो, पढ़ो आराम से और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखो, पर उसको इतना भी अपने ऊपर हावी ना होने दो, ठीक है ना। अपना थोड़ा सेंस लगाओ यार, आप, अ, फ़र्क पता करो कि यार ये यूट्यूबर, ये यूट्यूबर सिर्फ ज़्यादा फेंक रहा है व्यूज़ के नाम पर, और ये यूट्यूबर है कि जो सेंसिबल इन्फॉर्मेशन दे रहा है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि मैं ही कोई जगत दाता हूँ, मेरी सारी सेंसिबल इन्फॉर्मेशन है, बट हम पूरा ट्राई करते हैं कि आप लोगों के लिए लॉजिकल एक्यूरेट इन्फॉर्मेशन लाई जाए, जिससे कि आपका फ्यूचर सेटअप हो, ना कि आप टेंशन में आ जाओ बैठे बैठे, ठीक है। तो होप सो वीडियो पसंद आई होगी। तो मिलते हैं अगली वीडियो में यार। Bye bye, take care, may God bless you, bye.